बिहार के जेडीव विधायक गोपाल मंडल की तेज़स राजधाने एक्सप्रेस ट्रेन में अंडर वियर के साथ तस्वीर होने के बाद विवाद गहराता जा रहा है। मामले में ABP News से बात करते वे सभी आरोपो को खारिज कर दिया। और ऐसा करने के पीछे की वज़बत आई है। गिर जाएगा और फिर दिक्कत हो जाएगी। वो आगे कहते हैं हम तेजी से निकल रहे थे। बगल वाले ने पूचा कहा जा रहे हुआ। मैंने कहा हम लेटरीन जा रहा हैं। तो उसने कहा कि इस वेश में नहीं जा सकते। मैंने पूचा क्यों तो वो बोला कि आप कपड़े पहनिये। अगर हम कपड़ा पहनते तो हमको लेटरीन हो जाता। दिक्कत हो जाता। इस दोरान विदायक ने महिला रिपोर्टर को अपने जंगिया की लंबाई भी दिखाई। जब रिपोर्टर ने उनसे अर्द नगन आवस्ता के एक बारे में सवाल किया तो उनका जवाब बेहद ही हैस्यपत था। उन्होंने जंगिया की लंबाई दिखाते हुगा कहा। ये देखिए हमारा जंगिया यहां तक है। हम फुल वाला जंगिया पहनते हैं। उसको शौर्ट टैंट माना जाता है। उसी जंगिया और बनियान में जा रहे थे। इधर कोई भी नहीं था। सिर्फ एक व्यक्ति जाएगा। हम दोड़ते हुए जा रहे थे। रोक कर उन्होंने डिस्टरब किया। लेटरीन से वापस लौट कर हमने पूछा कि बोलिये बाबू। उसी समय मेरा फोटो और वीडियो लिया गया। हमने पूछा कि बोलिये बाबू क्या दिक्कत है। आप कौन है। तो उन से लिटरीन आये। तब मिजाज जाकर हमाना थोड़ा फ्रैश हुआ। टोक ने पर धंकाने और गाली गलोच के आरोप पर विधायक ने कहा हम किसी को नहीं धंकाए है। सिर्फ उसने ऐसा बोला कि आप ऐसा क्यों कि उसी पर बखवास करने लगा। वहाँ पर कोई आम साथ वर्ष हमारा उमर है। हम गलत नहीं कर सकते हैं। वहीं ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं एक अन्ज वेक्ति से जब इस बारे में पूछा गया तो उन्हें कहा विधायक जी आये और उन्होंने जल्दी से कपड़ा उता रहा। बाथरूम की तरफ भागे। मुझे लगता मैं कौन हूं मेरी उम्र तु देखो तो उसने कहा कि उम्र क्या देखें आप नंगा गूम रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं नंगा नहीं गूम रहा मैंने इतनी बड़ी चित्टी पहनी हैं बनियान पहना हैं गमचा लेने जा रहा हूं वह बेवज़ा उनसे उलज रहा माचार एजेंसी ANI से बात करते हुए कहा था वास्तों में मैं अंडरिवेर और बनियान में था क्योंकि जैसे ही मैं ट्रेन में चड़ा और कुछ दूर गया तो मेरा पेट खराब था मैं जो बोलता हूं सकते बोलता हूं मैं जूट बोलता ही नहीं हूं उन लेखनी है कि र कोच में मौजूद दूसरे पैसेंजर्स में कड़िया पत्ति जताए जिसके बाद चलते ट्रेन में कोच के अंदर जमकर हंगामा हुआ कर दो कर दो कर दो